आज Bihar की सबसे बड़ी खबर थी कि वरिष्ठ नेता, RJD के वरिष्ठ नेता रघुवंश प्रसाद सिंह ने RJD से इस्तीफा दे दिया। हालांकि उसके बाद यह कयास लगाए जा रहे थे कि लालू प्रसाद यादव उनके इस्तीफे को स्वीकार करेंगे या नहीं करेंगे, लेकिन इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यह है कि लालू प्रसाद यादव ने रघुवंश प्रसाद सिंह के इस्तीफे को अस्वीकार कर दिया है। लालू प्रसाद यादव ने रघुवंश प्रसाद सिंह को एक पत्र लिखा है जिसमें लालू प्रसाद यादव ने कहा है कि हमारे प्रिय मित्र रघुवंश बाबू, आपके द्वारा कथित तौर पर लिखी एक चिट्ठी मीडिया में चलाई जा रही है, मुझे तो विश्वास ही नहीं होता। अभी मेरे, मेरे परिवार और मेरे साथ मिलकर सिंचित राजद परिवार आपको शीघ्र स्वस्थ होकर अपने बीच देखना चाहता है। चार दशक से हमने हर राजनीतिक, सामाजिक और यहाँ तक कि पारिवारिक मामलों में मिल बैठकर विचार किया है। आप जल्द स्वस्थ हों, फिर मिल बैठकर बात करेंगे। आप कहीं नहीं जा रहे हैं, समझ लीजिए। यानी लालू प्रसाद यादव ने साफ तौर पर कहा है कि रघुवंश प्रसाद सिंह, रघुवंश बाबू, आप कहीं नहीं जा रहे हैं, आपका जो इस्तीफा है वह हम किसी भी कीमत पर स्वीकार नहीं करेंगे। यह कयास लगाया जा रहा था। आज पूरे दिन Bihar में यह चर्चा की विषय बनी हुई थी कि आखिरकार रघुवंश प्रसाद सिंह RJD को छोड़कर कहां जाएंगे, लेकिन अब इस चर्चा पर विराम लग गया है। हालांकि RJD के नेता उस समय भी बोल रहे थे कि हम रघुवंश बाबू को मना लेंगे, हम रघुवंश बाबू को कहीं और जाने नहीं देंगे। तो निश्चित तौर पर यह जो लालू प्रसाद यादव की चिट्ठी है, यह साफ तौर पर इशारा करती है कि लालू प्रसाद यादव नहीं चाहते हैं कि रघुवंश बाबू कहीं भी जाएं, यानी RJD छोड़कर किसी दूसरे पार्टी में जाएं।